रात्रि के अंतिम प्रहर को brahma muhurta कहते हैं। हमारे ऋषि मुनियों ने इस मुहूर्त का विशेष महत्व बताया है। उनके अनुसार यह समय निद्रा त्याग के लिए सर्वोत्तम है। brahma muhurta में उठने से सौंदर्य, बल, विद्या, बुद्धि, स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। हमें सूर्योदय से 4 घड़ी यानी लगभग 1.5 घंटे पूर्व brahma muhurta में ही जग जाना चाहिए। ब्रह्म का मतलब परम तत्व या परमात्मा होता है। मुहूर्त यानी अनुकूल समय। रात्रि का अंतिम प्रहर यानी सुबह 4 बजे से 5:30 बजे तक का समय brahma muhurta कहा गया है। सिख धर्म में इस समय को अमृत वेला कहते हैं, जिसके द्वारा इस समय का महत्व स्वयं ही साबित हो जाता है। ईश्वर भक्ति के लिए यह सर्वश्रेष्ठ समय है। इस समय उठने से मनुष्य को सौंदर्य, लक्ष्मी, बुद्धि, स्वास्थ्य आदि की प्राप्ति होती है। उसका मन शांत और तन पवित्र होता है। इस वक्त उठने से शरीर स्वस्थ होता है और दिन भर स्फूर्ति बनी रहती है। स्वस्थ रहने और सफल होने का ये एक ऐसा फॉर्मूला है जिसमें कुछ भी खर्च नहीं होता है, केवल आलस्य छोड़ने की ज़रूरत होती है। प्रातः 3 बजे से 5 बजे तक इस समय जीवन शक्ति विशेष रूप से फेफड़ों में होती है। इस समय थोड़ा सा गुनगुना पानी लेकर खुली हवा में घूमना एवं प्राणायाम करना चाहिए। इस समय दीर्घ श्वसन करने से फेफड़ों की कार्य क्षमता खूब विकसित होती है। उन्हें शुद्ध वायु और ऋण आयन विपुल मात्रा में मिलने से शरीर स्वस्थ और स्फूर्तिमान होता है। brahma muhurta में उठने वाले लोग बुद्धिमान व उत्साही होते हैं। इस समय जीवन शक्ति विशेष रूप से आंतों में होती है। प्रातः जागरण से लेकर सुबह 7 बजे के बीच मल त्याग एवं स्नान कर लेना चाहिए। सुबह 7 बजे के बाद जो लोग मल त्याग करते हैं उनकी आंतें मल में से त्याज्य द्रव्यांश का शोषण कर मल को सुखा देती है। इससे कब्ज तथा कई अन्य प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं। प्रातः 7 से 9 बजे तक इस समय जीवन शक्ति विशेष रूप से अमाशय में होती है। यह समय भोजन के लिए उपयुक्त है। इस समय पाचन रस अधिक बनते हैं। भोजन के बीच बीच में गुनगुना पानी घूंट घूंट करके हमें पी लेना चाहिए। प्रातः 11 बजे से 1 बजे तक इस समय जीवन शक्ति विशेष रूप से हृदय में होती है। दोपहर 12 बजे के आसपास मध्याह्न में संध्या यानी कि आराम करने की हमारी संस्कृति में विधान है, इसीलिए भोजन वर्जित है। इस समय तरल पदार्थ ले सकते हैं, जैसे मठा पी सकते हैं या दही खा सकते हैं। दोपहर 1 बजे से 3 बजे तक इस समय जीवन शक्ति विशेष रूप से छोटी आंत में होती है। इसका कार्य आहार में मिले पोषक तत्वों का अवशोषण व व्यर्थ पदार्थों को बड़ी आंत की ओर से धकेलना है। भोजन के बाद प्यास अनुरूप पानी पीना चाहिए। इस समय भोजन करने अथवा सोने से पोषक आहार रस के शोषण में अवरोध उत्पन्न होता है, वह शरीर रोगी तथा दुर्बल हो जाता है।
दोपहर 3 बजे तक, इस समय जीवन शक्ति विशेष रूप से मूत्राशय में होती है। 2 से 4 घंटे पहले पिए पानी से इस समय मूत्र त्याग की प्रवृत्ति होती है। शाम 5 बजे से 7 बजे तक, इस समय जीवन शक्ति विशेष रूप से गुर्दे में होती है। इस समय हल्का भोजन कर लेना चाहिए। शाम को सूर्यास्त से 4 मिनट पहले भोजन कर लेना उत्तम माना गया है। सूर्यास्त के 10 मिनट पहले से 10 मिनट बाद तक भोजन न करें। शाम को भोजन के 3 घंटे बाद दूध पी सकते हैं। देर रात को किया गया भोजन सुस्ती लाता है। रात्रि 7 से 9 बजे तक, इस समय जीवन शक्ति विशेष रूप से मस्तिष्क में होती है। इस समय मस्तिष्क विशेष रूप से सक्रिय रहता है, अतः प्रातःकाल के अलावा इस काल में पढ़ा हुआ पाठ जल्दी याद रहता है। आधुनिक अन्वेषण में भी इसी तरह की पुष्टि हुई है। रात्रि 9 बजे से 11 बजे तक का समय, जीवन शक्ति इस समय विशेष रूप से रीढ़ की हड्डी में स्थित मेरुरज्जु में होती है। इस समय पीठ के बल या बाईं करवट लेकर विश्राम करने से मेरुरज्जु को प्राप्त शक्ति को ग्रहण करने में मदद मिलती है। इस समय की नींद सर्वाधिक विश्रांति प्रदान करती है। इस समय का जागरण शरीर व बुद्धि को थका देता है। यदि इस समय भोजन किया जाए तो सुबह तक जठर में पड़ा रहता है, पचता नहीं है और इसके सड़ने से हानिकारक द्रव्य पैदा होते हैं जो अम्ल यानी एसिड के साथ आंतों में जाने से रोग उत्पन्न करते हैं। इसीलिए इस समय भोजन करना खतरनाक है। रात्रि 11 बजे से 1 बजे तक का समय, जीवन शक्ति विशेष रूप से पित्ताशय में होती है। इस समय का जागरण पित्त विकार, अनिद्रा, नेत्र रोग उत्पन्न करता है वह बुढ़ापा जल्दी लाता है। इस समय नई कोशिकाएं बनती हैं। रात्रि 1 से लेकर 3 बजे तक का समय, इस समय जीवन शक्ति विशेष रूप से लीवर में होती है। अन्न का सूक्ष्म पाचन करना यह यकृत का कार्य है। इस समय का जागरण यकृत यानी कि लीवर व पाचन तंत्र को बिगाड़ देता है। इस समय यदि जागते रहें तो शरीर नींद की वशीभूत होने लगता है, दृष्टि मंद होती है और शरीर की प्रतिक्रियाएं मंद होती हैं। अतः इस समय सड़क दुर्घटनाएं अधिक होती हैं। क्या है पौराणिक महत्व, ये भी जानते हैं। वाल्मीकि रामायण के अनुसार माता सीता को ढूंढते हुए श्री हनुमान ब्रह्म मुहूर्त में ही अशोक वाटिका पहुंचे, जहां उन्होंने वेद व यज्ञ के ज्ञाताओं के मंत्र उच्चारण की आवाज़ सुनी। ब्रह्म मुहूर्त में उठने से व्यक्ति को सुंदरता, लक्ष्मी, बुद्धि, स्वास्थ्य, आयु आदि की प्राप्ति होती है। ऐसा करने से शरीर कमल की तरह सुंदर हो जाता है। ब्रह्म मुहूर्त और प्रकृति का गहरा नाता है। इस समय पशु पक्षी भी जग जाते हैं, उनका मधुर कलरव शुरू हो जाता है। कमल का फूल भी खिल उठता है, मुर्गे बांग देने लगते हैं। इस तरह से प्रकृति भी ब्रह्म मुहूर्त में चैतन्य हो जाती है। यह प्रतीक है उठने का, जागने का। प्रकृति हमें संदेश देती है ब्रह्म मुहूर्त में उठने के लिए।
आयुर्वेद के अनुसार brahma muhurta में उठकर टहलने से शरीर में संजीवनी शक्ति का संचार होता है। यही कारण है कि इस समय बहने वाली वायु को अमृत तुल्य कहा गया है। इसके अलावा यह समय अध्ययन के लिए भी सर्वोत्तम बताया गया है, क्योंकि रात को आराम करने के बाद सुबह जब हम उठते हैं तो शरीर तथा मस्तिष्क में भी स्फूर्ति व ताजगी बनी रहती है। प्रमुख मंदिरों के पट भी brahma muhurta में खोल दिए जाते हैं तथा भगवान का श्रृंगार व पूजन भी brahma muhurta में ही किए जाने का विधान है। brahma muhurta में उठने वाला व्यक्ति सफल, सुखी और समृद्ध होता है, क्योंकि जल्दी उठने से दिन भर के कार्यों और योजनाओं को बनाने के लिए पर्याप्त समय मिल जाता है। इसीलिए न केवल जीवन सफल होता है बल्कि शारीरिक और मानसिक रूप से भी व्यक्ति स्वस्थ रहता है। व्यक्ति जो भी काम करता है उसमें उससे प्रगति होती है। विद्यार्थी परीक्षा में सफल रहते हैं। वेदों में भी brahma muhurta में उठने का महत्व और उससे होने वाले लाभ का उल्लेख किया गया है। ऋग्वेद के एक श्लोक में कहा गया है, सुबह सूर्य उदय से होने से पहले उठने वाले व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। इसीलिए बुद्धिमान लोग इस समय को व्यर्थ नहीं गंवाते। सुबह जल्दी उठने वाला व्यक्ति स्वस्थ, सुखी, ताकत वाला और दीर्घायु होता है। सामवेद के एक श्लोक में कहा गया है, व्यक्ति को सुबह सूर्योदय से पहले शौच व स्नान कर लेना चाहिए। इसके बाद भगवान की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इस समय की शुद्ध व निर्मल हवा से स्वास्थ्य और संपत्ति में वृद्धि होती है। सूरज उगने के बाद भी जो नहीं उठते या जागते नहीं हैं उनका तेज खत्म हो जाता है। व्यवहारिक रूप से भी अच्छी सेहत, ताजगी और ऊर्जा पाने के लिए brahma muhurta बेहतर समय है, क्योंकि रात की नींद के बाद पिछले दिन की शारीरिक और मानसिक थकान उतर जाने पर दिमाग शांत और स्थिर रहता है। ऐसे में देव उपासना, ध्यान, योग, पूजा तन, मन और बुद्धि को पुष्ट करते हैं। ऋषियों व आयुर्वेदाचार्यों ने बिना भूख लगे भोजन खाना वर्जित बताया है। अतः प्रातः एवं शाम के समय भोजन की मात्रा ऐसी रखें जिससे भोजन के समय में खुलकर भूख लगे। जमीन पर कुछ बिछाकर सुखासन में बैठकर ही भोजन करें। इस आसन में मूलाधार चक्र सक्रिय होने से जठराग्नि प्रदीप्त रहती है। कुर्सी पर बैठकर भोजन करने में पाचन शक्ति कमजोर तथा खड़े होकर भोजन करने से तो बिल्कुल ही खराब हो जाती है, इसीलिए बुफे डिनर से बचना चाहिए।
पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का लाभ लेने हेतु सिर पूर्व या दक्षिण दिशा में करके ही सोएं, अन्यथा अनिद्रा जैसी तकलीफ होती है। शरीर की जैविक घड़ी को ठीक ढंग से चलाने हेतु रात्रि को बत्ती यानी लाइट बंद करके ही सोना चाहिए। इस बारे में हुई रिसर्च भी चौंकाने वाली है। देर रात तक कार्य या अध्ययन करने से और लाइट चालू रखने से सोने से जैविक घड़ी निष्क्रिय होकर भयंकर स्वास्थ्य संबंधी हानियाँ होती हैं। अंधेरे में सोने से यह जैविक घड़ी ठीक ढंग से चलती है। दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि आने वाली ऐसी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।